बात करने जा रहे हैं bihar STET के लिए Online आवेदन होने जा रही है और आपको बता दें कि इस साल के अंत तक परीक्षा हो सकती है। जी हाँ, आज का एक ब्रेकिंग न्यूज़, bihar STET का इंतजार करने वाले अभ्यर्थियों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी कहा जा सकता है कि bihar STET यानी कि माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 की तैयारी शुरू कर दी गई है और इस साल के अंत तक परीक्षा हो सकता है। आप सभी अभ्यर्थियों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। खास बात यह है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आज का एक न्यूज़ है कि बिहार बोर्ड ने माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2019 की तैयारी शुरू कर दी है और इस साल के अंत तक परीक्षा हो सकती है। इसके लिए एजेंसी की तलाश की जा रही है और इस बार STET की प्रक्रिया पूरी तरह से Online होगी। हालांकि परीक्षा जो होगा वो आपका ऑफलाइन होगा। परीक्षा के लिए आवेदन से लेकर के मॉनिटरिंग की व्यवस्था Online की जाएगी। हालांकि अभी परीक्षा तिथि की बात करें, कब जो है ये परीक्षा होगी, इस तिथि की अभी घोषणा नहीं की गई है, लेकिन साल के अंत तक माना जा रहा है कि परीक्षा हो सकता है, यानी कि दिसंबर तक bihar STET का आयोजन हो सकता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, लेकिन इसमें 5 लाख से अधिक अभ्यर्थियों के हिस्सा लेने का अनुमान है बिहार बोर्ड को। आपको बता दें, bihar STET में लगभग जो है 5 लाख से भी अधिक अभ्यर्थियों के शामिल होने का अनुमान है बिहार बोर्ड को। पिछली बार वर्ष 2011 में STET हुआ था। आपको बता दें, कुछ अभ्यर्थियों के लिए विशेष STET का जो आयोजन हुआ था वो 2012 में ली गई थी। STET के लिए इस बार बिहार बोर्ड की वेबसाइट के जरिए आप Online आवेदन कर सकते हैं। अभ्यर्थियों को लेटेस्ट फोटोग्राफ और सिग्नेचर जो है सिग्नेचर अपलोड करने होंगे। सिस्टम ऐसा रहेगा कि कैंडिडेट को खुद ही एसएमएस व ईमेल अलर्ट भेजा जाएगा। साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं, Online आवेदन के बाद अभ्यर्थी अपने आवेदन में सुधार कर सकते हैं, यानी कि यदि आपको Online आवेदन करने में किसी तरह की त्रुटि हो जाती है, गलतियाँ हो जाती है, तो आपके पास एक मौका देगा बिहार बोर्ड सुधार करने के लिए। आप आवेदन में नाम, पिता का नाम, माता का नाम, कैटेगरी, पेपर 1, पेपर 2 दोनों पेपर में के विषयों में सुधार कर सकते हैं। इसके अलावा अभ्यर्थी जो है यहाँ पर सेंटर और भाषा को चॉइस कर सकता है, यानी कि आपके पास आपको परीक्षा कौन सा ज़िला में देना है, इसके अलावा जो है आपको कौन सा भाषा में एग्ज़ाम देना है, ये भी आपको जो है चॉइस फिलिंग करने का मौका मिलेगा। STET में बीएड वाले अभ्यर्थी ही आवेदन कर सकते हैं। यदि आप बीएड धारक हैं तभी आप आवेदन कर पाएंगे। यदि आपके पास बीएड का डिग्री नहीं है तो आप जो है आवेदन नहीं कर सकते हैं, यानी कि अपीयरिंग कैंडिडेट भी इस एग्ज़ाम में भाग ले सकते हैं। बोर्ड की वेबसाइट से आप Online आवेदन कर सकते हैं। वर्ष 2011 में पिछले बार STET हुआ था और फर्जीवाड़े रोकने के लिए विशेष व्यवस्था की जाएगी, लाइव मॉनिटरिंग की जाएगी। जी हाँ, फर्जीवाड़े रोकने के लिए विशेष व्यवस्था की जाएगी। जिस जिस एजेंसी को परीक्षा संचालन करने की जिम्मेदारी मिलेगी उसे परीक्षा केंद्र पर अटेंडेंस के लिए जो है बायोमेट्रिक व थंब इम्प्रेशन की व्यवस्था करनी पड़ेगी।
साथ ही रियल टाइम बायोमेट्रिक वेस्ट जो है अटेंडेंस तथा यहाँ पर फेस कैप्चरिंग जो है सिस्टम लगाया जाएगा। परीक्षा केंद्र वाइज परीक्षार्थियों की उपस्थिति की मॉनिटरिंग बिहार बोर्ड मुख्यालय पटना से लाइव की जाएगी। यानी कि आप जिस एग्जाम में दे रहे होंगे एग्जाम, वहाँ पर आपको लाइव मॉनिटरिंग की जाएगी और इसका सीधा प्रसारण जो है बिहार बोर्ड ऑफिस से किया जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका मॉनिटरिंग और इसके लिए यहाँ पर जो है पोर्टेबल मशीन की व्यवस्था की जाएगी और एक सौ अभ्यर्थी पर एक सेट की व्यवस्था रहेगी। यानी कि इस बार बिहार बोर्ड ने फर्जीवाड़ा रोकने के लिए बहुत सख्त इंतजाम किए हैं और 2017 में बिहार शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजन किया था बिहार बोर्ड ने, जिसमें दो लाख तैंतालीस हज़ार पाँच सौ और चार सौ उनसठ अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। और आपको बता दें स्टेट के लिए कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि पाँच लाख से भी अधिक जो है अभ्यर्थी इसमें शामिल हो सकते हैं। तो इस साल के अंत तक हो जाएगा bihar STET 2019 का एग्ज़ाम। ये एक अच्छी खबर है। ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू होगा इसके बारे में अभी नहीं दिया गया है, लेकिन एजेंसी की तलाश की जा रही है।